नमस्कार साथियों, साथियों आपका हमारे चैनल में एक बार फिर से स्वागत है आज हम आपको बताएंगे 2023 में पित्रपक्ष कप्रारंब हो रहे हैं और कौन-कौन सी पित्रपक्ष की तिथियां हैं जिस दिन आपको स्राद करना चाहिए पित्रपक्ष एक ऐसा पक्ष जब भगवान स्वेम अनुमत देते हैं हमारे पित्रों को प्रत्वी पर विचरन करने की और इस पित्रपक्ष में यानि कि पूरे 15-16 दिनों में जो विव्यक्ति अपने पित्रों का यानि कि जो स्वर्गवासी हैं उनका पूजन तरपान श्राद आदिकारी करते हैं तो घर में सुख सम्रद्ध संपदा वयभव की प्राप्ति होती है और कुल में ब्रद्धि होती है यानि कि वन्स ब्रद्धि होती है तो पित्रपक्ष की तिथियां 2023 में कब हैं सही तिथि क्या है आज इस वीडियो में बताएंगे सबस्क्राइब नहीं किया सबसे पहले निवेदन है विरंती है चैनल को सबस्क्राइब करें वीडियो को शेयर करें जिससे ज्यादस ज्यादा लोगों को हमारी वीडियो का लाप्राप्त हो साथियों 31 सितंबर संद 2023 दिन शुक्रवार से पित्रपक्ष प्रारम हो रहे हैं और इसी दिन प्रतिपदा स्राद करना चाहिए जिन लोगों का देहावसान प्रतिपदा के दिन हुआ है उन लोगों को प्रतिपदा के दिन पित्रपक्ष में स्राद करना चाहिए इसी प्रिकार तीस सितंबर दो हजार तेइस दिन सनी वार को दूतिया सराद है एक अक्टूबर दो हजार तेइस दिन रवी वार को तिर्तिया सराद करना चाहिए जिनकी म्रतुत तिर्तिया तिथी को ही है किसी भी महिने की होने दो कोई भी मास होने दो लेकिन पित्र करना चाहिए और अपने पित्रों को प्रिश्णन करना चाहिए दो क्यों जो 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 जाने में या किसी दूर्गाटना में वहाण नादी में जो अचानक अकस्मात मृत्त को प्राप्थ हुए हैं उन लोगों का श्राद चतुर्थी के दिन करने से उनकी किर्पा बनी रहती है और आत्मागोन को परमसांती प्राप्थ होती है तीन अक्टूबर दो हजार तेईस दिन मंगलवार को पंचमी स्राप है चार अक्टूबर दो हजार तेईस को सश्टी स्राप है इसी प्रिकार पाच अक्टूबर दो हजार तेईस को सब्तमी स्राप है च्छे अक्टूबर दो हजार तेईस दिन शुक्रवार को अश्टमी स्राद है साथ अक्टूबर दिन सनीवार को नौवी स्राद आठ अक्टूबर दो हजार तेईस दिन रवी बार को दसमी स्राद नव अक्टूबर दो हजार तेईस को एकादसी का स्राद है और 10 अक्टूबर 2023 को मगा शराद है मगा शराद उन लोगों को करना चाहिए जिनकी जिनकी जो मृत्तु है पित्रों की पूर्वजों की वो मगा नच्छत्र के योग में हुई है उन लोगों को मगा नच्छत्र में जब वो शराद करते हैं तो बहुत धनलाब होता है आर्थ अधिक स्थित परिवार की मजबूत होती हो परिवार में ग्रह कलेश मिठता है वहीं ग्यार अक्टूबर दो हजार तेज दिन गुद्वार को दुआ दसीस राद है बारा अक्टूबर दो हजार तेज दिन गुरुवार को त्रेयों दसीस राद है तेरा अक्टूबर दो हज कोई भी हो दादा हो नाना हो पर नाना हो कोई भी सभी लोगों का यहां तक कि मित्र मंडली का भी अगर आप करना चाहते अपने दोस्तों का करना चाहते सर्व पित्रा मवश्या के दिन आप स्राध करके पुन्यकार कर सकते हैं और ऐसा करने से जो सर्व पित्रा मवश्या के दिन साथ करते हैं निश्चित मान कर चलो उनके जीवन में कभी भी किसी चीज का अभाव नहीं रहता इश्वर की किरपा हमेशा और पित्रों की किरपा हमेशा बनी रहती है वीडियो पसंद आई हो तो ज्यादा ज्यादा जरूर लोगों को शेयर करें ताकि लोगों को भी हमारी वीडियो की जानकारी प्राप्थ हो पित्रपक्ष में अपने पित्रों का स्राद जरूर करना चाहिए, ऐसा माना जाता है कि जो लोग गया में स्राद करके आ जाते हैं, या फिर ऐसे किसी इस्थल पर स्राद करके आ जाते हैं, पित्रों को मुक्त मिल जाती हो, उसके बाद स्राद करने की आवशक्ता नहीं होती, तो यह एक भ्रह्म निकाल दें, पित्रों का स्राद जरूर करना चाहिए, पित्रों को नवैद जरूर दिखाना चाहिए, इससे आपके कुल देपता भी परसंद होते हैं, और पित्र देपता तो परसंद होते ही होते हैं, वीडियो परसंद आई हो तो एक बार फिर निवेद कारियां देते हैं बहुत बहुत आभार बहुत धन्यवाद इश्वार आपको हमेशा सुखी रखे संपन्य रखे और स्वस्त रखे